और अब बात हॉकी की। जी हां, हॉकी नर्सरी सिमडेगा में आयोजित ग्यारहवीं सब जूनियर नेशनल हॉकी चैंपियनशिप में आज महामुकाबला है। फाइनल मैच खेला जाना है Jharkhand और हरियाणा के बीच ये मुकाबला होगा। Jharkhand ने बताया आपको कि सेमीफाइनल में ओडिशा को हराकर और हरियाणा ने उत्तर प्रदेश को हराकर फाइनल में जगह बनाई है। हॉकी चैंपियनशिप के पहले सेमीफाइनल मैच में बुधवार को हरियाणा ने शानदार खेल का प्रदर्शन करते हुए उत्तर प्रदेश को 10-0 से हराकर फाइनल में जगह बनाई। वहीं दूसरे सेमीफाइनल मैच में Jharkhand ने ओडिशा को शानदार खेल का प्रदर्शन करते हुए 5-0 से पराजित कर फाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली। तो Jharkhand चक दे, ये आवाज सभी Jharkhand वासियों की। ग्यारहवीं बताएं आपको कि सब जूनियर हॉकी चैंपियनशिप और उसका फाइनल मुकाबला आज।
सिमडेगा में 10 मार्च को आगाज हुआ हॉकी का महाकुंभ आज अंतिम पड़ाव पर पहुंच चुका है। आज फाइनल में Jharkhand की बेटियां शेरनी की तरह दहाड़ते हुई हरियाणा टीम के साथ मुकाबला करेगी और निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि ये बिल्कुल रोमांचकारी मैच होगा, क्योंकि शुरू से आज तक चार मैचों में उनचास गोल Jharkhand की टीम ने मारे और एक भी गोल उन्होंने नहीं खाया। तो कहीं ना कहीं आज उनका संघर्ष, उनकी मेहनत रंग लाई और उन्हें फाइनल तक पहुंचाई है। हरियाणा टीम की बात की जाए तो हरियाणा की टीम ने बिरासी गोल मारे और एक भी गोल उन्होंने नहीं खाए। तो निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि एक लंबे अभ्यास और लंबे संघर्ष के बाद हरियाणा की टीम भी आज फाइनल तक पहुंची है। तो आज जो फाइनल का मुकाबला होना है ये बिल्कुल रोमांचकारी मुकाबला होगा। दोनों टीम बिना गोल खाए आज फाइनल पर उतरेंगे और फाइनल में खिताब पर कब्जा करने की कोशिश करेंगी। Jharkhand की बेटियां काफी पसीना बहाई हैं, इसी धरती पर, इसी एस्ट्रोटर्फ मैदान में उन्होंने अपना कैंप किया और यहीं से आगाज कर आज फाइनल तक पहुंची हैं। तो उनका भी हौसला बुलंद है, सिमडेगा का हौसला बुलंद है, एस्ट्रोटर्फ मैदान का हौसला बुलंद है। तो आज जो मुकाबला होना है ये बिल्कुल रोमांचकारी मुकाबला होगा और अब इंतजार है बस दोपहर तीन बजे का, जब दोनों टीमें इस धरती पर उतरेंगी और फाइनल मुकाबले के लिए आपस में भिड़ेगी। News11 Bharat के लिए सिमडेगा से आशीष शास्त्री।